भारत सरकार ने कोरोना वायरस के प्रकोप से बचने या तेज़ी से फैलते संक्रमण पर नियंत्रण पाने के लिए कई सारे प्रभावी कदम उठाए हैं। वह कई सारे सेवाओं पर प्रतिबंध लगा दिया है। इसके साथ ही ट्रेवल रिस्ट्रिक्शन यानी कि यात्रा प्रतिबंध, universal screening of passenger at airports and sea ports यानी कि हवाई अड्डों और बंदरगाहों पर यात्रियों की स्क्रीनिंग करना, सस्पेंशन ऑफ़ वीज़ा यानी कि वीज़ा का निलंबन करना आदि शामिल है। एवं कई सारे उपाय किए गए हैं जैसे आइसोलेशन वार्ड्स का विकास करना, स्वास्थ्य कर्मचारियों और डॉक्टरों को ट्रेनिंग देना और पीपीईज यानी कि personal protective equipments, medicine, mask आदि की उपलब्धता सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में सुनिश्चित करना है। इसके अलावा कोविड 19 के टेस्ट के लिए कुल मिलाकर बावन इक्विप्ड लैब्स को तैयार कर दिया गया है। नमस्कार दोस्तों, eKnowledge Time यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम जानेंगे कोरोना वायरस से बचने और उस पर नियंत्रण पाने के लिए भारत सरकार और राज्य सरकार कैसे essential commodities act, epidemic disease act 1897, disaster management act और स्टेट डिजास्टर रिस्पांस फंड का उपयोग कर रही है। भारत में अब तक कोविड 19 यानी कि कोरोना वायरस के संक्रमण के चौरासी मामले सामने आए हैं। इनमें से 10 को इलाज से संक्रमण मुक्त कर छुट्टी दे दी गई है। भारत सरकार द्वारा पीपीईज यानी कि पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट यानी कि व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण, मेडिसिन और मास्क की कमी और ब्लैक मार्केटिंग को रोकने के लिए कदम उठाए जा रहे हैं। भारत सरकार ने 30 जून 2020 तक इसेंशियल कमोडिटीज एक्ट यानी कि आवश्यक वस्तु अधिनियम के तहत मास्क और हैंड सैनिटाइजर को आवश्यक वस्तु के रूप में घोषित किया है। आवश्यक वस्तु अधिनियम के तहत राज्य सरकारें इन वस्तुओं के मैन्युफैक्चरर्स से उत्पादन क्षमता बढ़ाने के लिए कर सकते हैं, जिससे आवश्यक वस्तु की आपूर्ति बिना किसी बाधा के हो सके। इसेंशियल कमोडिटी एक्ट 1955 में कुछ वस्तुओं या उत्पादों की डिलीवरी सुनिश्चित करने के लिए बनाया गया था, जिसकी आपूर्ति जमाखोरी या ब्लैक मार्केटिंग के कारण बाधित होती थी और वह लोगों के सामान्य जीवन को प्रभावित करती थी। इसमें खाद्य पदार्थ, दवा, पेट्रोलियम आदि शामिल है। इस एक्ट के तहत सरकार आवश्यक घोषित किए वस्तुओं की अधिकतम खुदरा कीमत यानी कि एमआरपी भी तय कर सकती है। वर्तमान में इसेंशियल कमोडिटी की सूची में कुल 16 नाम शामिल हैं। कुछ राज्यों ने एपिडेमिक डिसीज एक्ट 1897 यानी कि महामारी रोग अधिनियम अठारह का उपयोग किया जा रहा है। इस अधिनियम के तहत राज्य किसी भी व्यक्ति को कुछ उपाय करने और सार्वजनिक नोटिस देने का अधिकार देता है। इस तरह के अस्थायी नियमों को लागू करने का अधिकार राज्यों के पास होता है। The epidemic disease act 1897 पहली बार ब्रिटिश इंडिया के बॉम्बे राज्य में बुबोनिक प्लेग से निपटने के लिए लागू किया गया था। यह एक्ट किसी महामारी, बीमारी या संक्रमण के प्रसार को रोकने के लिए आवश्यक कार्रवाई हेतु स्पेशल पावर प्रदान करता है।
डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट यानी कि आपदा प्रबंधन नियम के तहत राज्य और केंद्र शासित प्रदेश, राज्य सरकार और नेशनल हेल्थ मिशन एनएचएम के अलावा स्टेट डिजास्टर रिस्पांस फंड का भी उपयोग इस आपदा को नियंत्रित करने के लिए कर सकते हैं। गृह मंत्रालय ने इस संबंध में राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को विस्तृत दिशा निर्देश भी जारी किया है। State disaster response fund SDRF disaster management act 2005 के सेक्शन 48 के अंतर्गत बनाया गया है। इस फंड का उपयोग विषम परिस्थितियों में तत्काल राहत प्रदान करने के लिए किया जाता है। भारत सरकार ने ट्रेवल एडवाइजरी के माध्यम से भारतीय नागरिकों को विदेश में सभी गैर आवश्यक यात्रा यानी कि ऑल नॉन इसेंशियल ट्रेवल से बचने और जिन देशों में कोरोना का संक्रमण उच्च स्तर पर फैल रहा है उन देशों की यात्रा न करने की सलाह दी है। भारत लौटने वाले सभी अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों को भारत सरकार द्वारा जारी डूज एंड don't का पालन कर अपने स्वास्थ्य की स्वयं निगरानी करने का भी अपील किया है। तो दोस्तों, वीडियो जानकारी पूर्ण और ज्ञानवर्धक लगे तो वीडियो को लाइक करें और अपने सभी जानने वालों के साथ इस वीडियो।